पीलीभीत की सदर तहसील क्षेत्र में नाले से अवैध कब्जे को हटाने पहुंची राजस्व टीम पर दबंगों ने हमला कर दिया। इस दौरान लेखपाल को बुरी तरह सड़क पर गिराकर पीटा। बचाने पहुंचे स्थानीय युवती की जान लेने पर भी दबंग उतारू हो गए। पीछे से आ रहे लेखपाल के पिता ने जब देखा तो वह भी बीच बचाव में जुट गए। पुलिस को भी मौके पर बुलाया और बमुश्किल जान बचाई जा सकी। वहीं पुलिस ने 3 हमलावरों को हिरासत में ले लिया। साथ ही घायल हालत में लेखपाल को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सूचना मिलने के बाद एसडीएम और सीओ ने अस्पताल पहुंचकर हालचाल जाना, साथ ही घटना को लेकर जानकारी जुटाई। दरअसल घटना सदर तहसील क्षेत्र में ललौरीखेड़ा गांव की है, जहां मंगलवार सुबह लेखपाल लोकेश कुमार अपनी टीम के साथ शिकायत पर नाली से अवैध कब्जा हटाने गए थे। इस दौरान टीम कार्रवाई शुरू करती इससे पहले ही दबंगों ने उन पर हमला कर दिया, जिसमें दबंगों ने लेखपाल को बुरी तरह पीटा। वहीं शोर शराबा सुनकर गांव की फिजा भी बचाने पहुंची तो उस पर भी दबंग हमलावर हो गए। दोनों की सड़क पर गिराकर पिटाई की और खींचकर घर के भीतर ले जाने लगे। वहीं किसी काम के लिए जा रहे लेखपाल के पिता राजेश ने जब बेटे की गाड़ी सड़क किनारे पड़ी देखी तो वह रुके और कुछ आगे पहुंचे तो देखा कि तमाम लोग एक लड़की और उनके बेटे लेखपाल को पीट रहे थे, जिन्होंने तत्काल पुलिस चौकी पहुंचकर घटना की सूचना दी। फिर पुलिस पहुंची और बमुश्किल दोनों को बचाया। आनन फानन में दोनों को जिला अस्पताल भिजवाया गया, जहां उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है। वहीं घटना की जानकारी मिलने पर एसडीएम देवेंद्र सिंह और सीओ सदर प्रतीक दहिया ने जिला अस्पताल पहुंचकर लेखपाल का हालचाल जाना, साथ ही मामले को समझा। इधर मामले की जानकारी मिलते ही बड़ी संख्या में लेखपाल भी जिला अस्पताल पहुंच गए और घटना पर रोष जताते हुए हमलावरों पर सख्त कार्रवाई की मांग की। फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है।
सुबह बेटे के पास फ़ोन आया था, लगभग 7 साढ़े 7 बज रहे होंगे। तो मैंने पूछा बेटा कहाँ जा रहे हो? बोले सर्किल से कोई अवैध निर्माण हो रहा है पापा, और वहाँ से गांव से फ़ोन आ रहे हैं। तो उन्होंने बेटा हम भी चल रहे हैं, तुम्हारी मम्मी भी चल रही है, बस देसी दवाई बता रहे थे दिखाने के लिए, पैर टूटा हुआ था, मम्मी को दवाई दिलवा दे देना। बोले आप पीछे पीछे से आओ, मैं वहीं मिलूँगा आपको, वहीं मिलूँगा। मैं पीछे पीछे जा रहा था तो वहाँ पे देखा चौकी से 50 कदम पहले ही, ललौरीखेड़ा चौकी से 50 कदम पहले ही स्कूटी खड़ी हुई, एक महिला मुस्लिम चीखती हुई आ रही है। मेरे बेटे की चीखों की आवाज़ आ रही है, पापा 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 पापा, क्योंकि बेटा जानता था कि पापा पीछे ही हैं, पापा पीछे ही हैं। तो वहाँ पर जो काश्तकार लोग हैं, इनके लगभग 8-9 लोग थे, महिला पुरुष, और मेरे बेटे के गले में फंदा डाल के मुंह में कपड़ा ठूस के अंदर गेट में लेके जा रहे थे और कह रहे थे जान से मार दो लेखपाल के लिए। पीछे कानून वो भी थे, उनको भी मैंने आवाज़ लगाई, मैं जानता हूँ पाठक जी को, चूँकि जानता हूँ। तो उन्होंने कहा बाबूजी क्या है क्या है, तो पुलिस तत्काल मौके पर आई, उन्होंने 3 लोगों को, और लोग भाग गए, 3 लोगों को अरेस्ट कर लिया है। मेरे बेटे को जान से मारने के लिए ऐसे ही लेखपालों को मार देते हैं।
कोई लड़की को भी चोट आई है?
अब एक लड़की जो बचा रही थी वो बहुत बहादुर लड़की है, उसके भी बहुत गंभीर चोटें हैं, आप मौके पे देख सकते हैं, देख सकते हैं।